हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरी तरफ से वेरी हैप्पी मॉर्निंग। और लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि बहुत टाइप के एरर्स होते हैं, सिस्टमेटिक एरर्स के बारे में बताया आपको, उसके भी टाइप्स क्या होते हैं उसके बारे में भी आपको बताया। और उसके साथ साथ लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को उनके करेक्शन और रेक्टिफिकेशन के बारे में भी बताया। आज हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात करेंगे जिनसे हमें कुछ एरर्स के जो कॉन्फ़िगरेशन है उनके बारे में पता चलने वाला है। तो शुरुआत करते हैं आज हम एक नए टॉपिक की जिसका नाम है कैलकुलेशंस ऑफ एरर्स। आपकी क्लास है, क्लास आपकी है 11th और टॉपिक है आपका कैलकुलेशंस कैलकुलेशंस कैलकुलेशंस। क्या कैलकुलेशन, क्या कैलकुलेट करने वाले हैं आप, ध्यान से सोच के बताइए। Calculations of errors, of errors ये आपका टॉपिक रहेगा आज। और हम इस टॉपिक को समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स को यूज में लेंगे, ठीक है। तो जो फर्स्ट एग्जांपल है उसमें अगर हम लोग मान लें कि हमारे पास कोई लेंथ को हमें, किसी लेंथ को हमें मेजर करना है और उस लेंथ को, उस लेंथ की जो ट्रू वैल्यू है वो हमें पता नहीं है, ठीक है। तो जब हमने उसको किसी स्केल के थ्रू मेजर करना शुरू किया उस लेंथ को, तो हमारे पास जो वैल्यूज आई, जो रीडिंग्स आई, मेजर्ड वैल्यूज, मेजर्ड वैल्यूज जो आई हमारे पास, मेजर्ड वैल्यू, मेजर्ड वैल्यूज जो आई हमारे पास, वो सपोज करते हैं कि सबसे पहले 5.2 मीटर आई, दूसरी वाली जो वैल्यू है वो हमारे पास आई 4.9 मीटर, थर्ड वैल्यू 4.7 मीटर आई और ये दोबारा से 5.2 मीटर आ गई। इस तरीके से हमारे पास कुछ मेजर्ड वैल्यूज आई। इनको हमने डिनोट कर दिया, मान लीजिए फर्स्ट जो मेजरमेंट हुआ वो A1, दूसरा A2, A3 and A4। इस तरीके से हमने इनको अलग-अलग मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इनको रख दिया है। अब हमारे पास में जो जिस लेंथ को हम मेजर कर रहे हैं उसकी ओरिजिनल, that means उसकी ट्रू वैल्यू हमें पता नहीं है और उसकी ट्रू वैल्यू हमें पता करनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जो ऑब्जेक्ट है जिसकी हमें मेजर करनी है ट्रू वैल्यू लेंथ की, उसके लिए सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे आ, इन सब वैल्यूज को हम लोग जो इसकी ट्रू वैल्यू है उसको ए मान लेते हैं। ट्रू वैल्यू को हमने क्या मान लिया, true value of length is equals to A, A मान लिया उसको, और उसी के रिस्पेक्ट में हमने अलग-अलग मेजरमेंट बना दिए यहाँ पे। अब ट्रू वैल्यू को फाइंड करने के लिए देखिए इसमें 5.2 है, दो बार 5.2 आ रहा है, तो इसका मतलब ये तो है नहीं, हम लोग ये तो बोल नहीं सकते कि उस ऑब्जेक्ट की जो लेंथ है जिसको हम मेजर कर रहे हैं वो 5.2 मीटर होगी, ऐसा तो हम बोल नहीं सकते, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे चार अलग-अलग वैल्यूज आई हैं। अलग मेजरमेंट करने से चार अलग-अलग वैल्यूज आई हैं और उन चारों अलग-अलग वैल्यूज से हमें अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप का मेजरमेंट हमें मिल रहा है। तो इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका मीन निकाल लेंगे। क्या करेंगे, मीन निकाल लेंगे, मतलब इन सारी वैल्यूज का एवरेज करेंगे। और एवरेज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनका सबका समेशन करना पड़ेगा। और कितनी क्वांटिटीज हैं, फोर क्वांटिटीज हैं, तो फोर क्वांटिटीज से उसको डिवाइड कर देंगे, जो सिंपल अपना एक लॉजिक होता है, सिंपल जो फॉर्मूला होता है उसी के अकॉर्डिंग। तो इसका जो समेशन करेंगे उस समेशन के लिए भी हम एक फॉर्मेट यूज करते हैं, और वो फॉर्मेट क्या होता है, जैसे मैं इसके एवरेज वैल्यू को ए मीन से डिफाइन करूं, is equals to summation of A I, और आई की वैल्यू जो है वो वन से आई की वैल्यू एन तक है। सपोज कीजिए कि आपके पास जो वैल्यूज हैं वो A one, A two, A three and so on A N है, और डिवाइडेड बाई एन। तो ये मीन निकालने का समेशन फॉर्मेट हो गया अपना। इस तरीके से इसको डिनोट कर सकते हैं। अब इनका मीन निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, A mean is equals to summation करेंगे, फोर क्वांटिटीज हैं तो A one plus A two plus A three plus A four upon four, ठीक है। अब इनकी वैल्यूज इसमें डाल देंगे, then A mean is equals to 5.2 plus 4.9 plus 4.7 plus 5.2 upon 4, इस तरीके से। अब देखिए इनका टोटल कितना बनता है वो देखना है अब हमें। इसका जो टोटल है वो 20 बनता है, ये दो, हाँ ठीक है 20 है। A mean is equals to आ जाएगा आपके पास में 20 by four is equals to कितना आया आपके पास में 5.0 मीटर। ए मीन कितना आया आपके पास में 5.0 मीटर, ये आया। अब देखिए इसके बाद ये वैल्यू जो आई है आपके पास में मीन वैल्यू, इसी मीन वैल्यू को हम लोग ऐसे केस में ट्रू वैल्यू मान लेते हैं। क्या है ये आपकी, ये ट्रू वैल्यू के इक्विवेलेंट मान लेते हैं, true value, sorry true value of the length of object, length of object, ठीक है, क्योंकि ट्रू वैल्यू तो हमें पता नहीं है, तो इस मीन वैल्यू को ही हम ट्रू वैल्यू मान लेंगे। ये यहाँ तक हो गया। अब देखिए ये जो रीडिंग आई है हमारी, ये जो मेजरमेंट है हमारा, इस ट्रू वैल्यू के अकॉर्डिंग इस मेजरमेंट में कितना एरर है। इसमें देखिए, इसमें देखिए, इसमें देखिए, इसमें देखिए, चारों में एरर है। उस एरर को हम फाइंड करेंगे। वो एरर फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वो एरर फाइंड करने के लिए जो मेजरिंग वैल्यूज हैं उसमें से ट्रू वैल्यू को हम लोग माइनस कर देंगे, मतलब दोनों का डिफरेंस निकाल देंगे। ये हमें करना पड़ेगा, तो हमारे पास एरर आ जाएगा। तो देखो क्या करना है आपको नेक्स्ट स्टेप में, हर एक जो रीडिंग है उसका एरर कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से एरर कैलकुलेशन, एरर कैलकुलेशन, ठीक है। और एरर कैलकुलेशन का जो फॉर्मूला होता है उसको हमने एरर को दिखा दिया डेल्टा ए वन से, फर्स्ट एरर को। तो ये जो फॉर्मूला होगा ये होगा ए माइनस ए मीन, ऐसे लिख देंगे इसको। That means क्या बन जाएगा यहाँ से, फर्स्ट वैल्यू क्या थी आपकी 5.2 minus five is equals to point two metre, ठीक है। डिजिट वही रहेगी, that means unit वही रहेगी, इसके अंदर यूनिट को चेंज नहीं करना है। जो एरर आ रहा है वो भी उसी यूनिट में आएगा। Similarly delta A two is equals to, यहाँ से आप ये ए वन था, यहाँ से आप निकाल लेंगे A two minus A mean is equals to 4.9 minus 5 is equals to minus point, minus point one meter, ये आ गया। Delta A three is equals to, ऐसे दिखा देंगे आप, ये A three minus four point seven minus five is equals to minus point three metre, and delta A four is equals to A four minus A mean is equals to 5.2 minus five is equals to point two metre. ये आपके पास में एरर आ गए जिनको हम एब्सोल्यूट एरर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एब्सोल्यूट एरर। एब्सोल्यूट एरर्स हैं ये। आपकी लेंथ जो मेजर हुई थी किसी ऑब्जेक्ट की, उसके लिए इनको एब्सोल्यूट एरर्स बोलेंगे। तो जैसे मेजरमेंट के लिए हमने ट्रू वैल्यू फाइंड करने के लिए जो हमने ये प्रोसेस लगाया था उसका मीन निकाल के, जिसमें हमारी ट्रू वैल्यू 5 मीटर आई थी, उसी तरीके से ये जो एरर्स आए हैं आपके एब्सोल्यूट एरर्स, इनसे हम एक कॉमन मतलब पूरे मेजरमेंट के लिए एक कॉमन, एक एवरेज एरर भी फाइंड कर सकते हैं। उसका प्रोसेस भी सेम ही रहेगा। अगर उसके सम्मेशन के लिए हम इक्वेशन लिखें तो वो कैसी होगी वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे उसके सम्मेशन के लिए अगर इक्वेशन लिखेंगे आप तो वो बन जाएगी आपके पास, देखिए यहाँ से <clears throat> delta A mean is equals to sigma I is equals to one to I is equals to N delta A I by N, ये बन जाएगा उसका सम्मेशन इक्वेशन। ठीक है, इस तरीके से हम उसको डिनोट कर सकते हैं। तो यहाँ से डेल्टा ए मीन अगर आप निकालेंगे तो इस इक्वेशन के according delta A mean is equals to, यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे आप point two plus minus point one plus minus point three plus point two upon कितनी वैल्यूज हैं four upon four is equals to आएगा जीरो। Is equals to क्या आ गया, जीरो आ गया है। इसका मतलब ये सारी जो प्लस माइनस की वैल्यूज हैं इन्होंने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया है। लेकिन ऐसी सिचुएशन में हमें इस फॉर्मेट को फॉलो नहीं करना है, हमें सिंबल से कोई लेना देना नहीं रहेगा, हमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड को ही डिनोट करना है। तो उसके लिए इस फॉर्मेट को हम फॉलो नहीं करेंगे। हम जो फॉर्मेट लिखेंगे वो होगा delta A mean, sorry delta A mean is equals to, हम इन सबको मोड में लिख देंगे, मोड पॉइंट टू प्लस यहाँ से पॉइंट वन और प्लस पॉइंट थ्री और प्लस पॉइंट टू, इस तरीके से डिवाइडेड बाई फोर, और इसको कैलकुलेट करेंगे तो आ गया है ये point eight upon four is equals to point two metre. मतलब एवरेज जो आपका एरर आया वो आया पॉइंट टू मीटर इस केस में। तो पॉइंट टू मीटर आया, तो ये <clears throat> एवरेज निकालने के बाद में, एरर का एवरेज निकालने के बाद में, देखिए हम कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं तो उस एक्सपेरिमेंट की जो रीडिंग लेने के बाद में, उसकी कैलकुलेशन करने के बाद में हम उनको कहीं ना कहीं नोट करते हैं, कहीं ना कहीं किसी फॉर्मेट में डालते हैं या फिर किसी को रिपोर्ट करते हैं उस चीज़ की जिसने, जिनसे हमें फीडबैक लेना होता है, तो हम उस चीज़ को रिपोर्ट करते हैं। तो अब अब अगर इसी चीज़ की भी, इस लेंथ की भी अगर आपको रिपोर्ट करनी हो तो उस रिपोर्टिंग का जो मेथड होगा वो क्या होगा वो आपको मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे रिपोर्टिंग का जो मेथड होगा उसमें आप कैसे लिखेंगे, देखिए A is equals to, A क्या है आपकी ट्रू वैल्यू ऑफ लेंथ है, ए इज इक्वल्स टू कैसे लिख देंगे आप 5.0 मीटर और प्लस माइनस, या मीटर मत लगाइए, ऐसे लिख दीजिए प्लस माइनस पॉइंट टू मीटर। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि आपकी जो वैल्यू है लेंथ की वो 5.0 5.2 मीटर और उससे 2.2 कम या 2.2 ज़्यादा हो सकती है, उस रेंज के अंदर ही आपकी ट्रू वैल्यू एग्जिस्ट करेगी। तो इस केस में अगर हम एक फॉर्मेट बनाएँ इसको रिप्रेजेंट करने का, तो वो फॉर्मेट आपका क्या रहेगा, देखिए 4.8 और ये ए हो गया आपका और यहाँ से हो गया 5.2 और इसको ऐसे दिखा सकते हैं आप। वैल्यू जो है आपकी वो इस रेंज में वेरी कर सकती है। जरूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, क्योंकि इस केस में हमारे पास में एक वैल्यू 4.7 भी आई थी जो इससे बाहर है, इस रेंज से बाहर है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली इस रेंज के अंदर ही हमारी ट्रू वैल्यू जो है वो वेरी करेगी। ये इसके अंदर हमारे पास में सॉल्यूशन मिला है। अब देखिए <clears throat> जो रिपोर्ट की है हमने, ठीक है, किसी भी एक्सपेरिमेंट में वैल्यूज को रिपोर्ट करने का जो हमने तरीका बनाया है वो तरीका ये है हमारा, ये फॉर्मेट है। और इस फॉर्मेट में हम इसको कैसे डिनोट करेंगे, देखिए यहाँ से A is equals to, ये क्या आया था, ए मीन, ए मीन और प्लस माइनस ये क्या आया है आपका, delta A mean, delta A mean. ये हमारा फॉर्मेट बन गया रिपोर्ट करने वाला जो तरीका है आपका, जो मीन वैल्यू आपने फाइंड की है, जो आपने ट्रू वैल्यू फाइंड की है, उसका ये मेथड बन गया है हमारा। ठीक है, अब देखिए, अब अगर हम थोड़ा सा और एक स्टेप आगे चलें इसके अंदर, ठीक है, और उस स्टेप में हम पहचानेंगे कुछ नई चीज। नई चीज क्या पहचानेंगे कि जो एरर आ रहा है उस एरर को हम अगर देखें तो कौन से एरर में जो मेजर्ड वैल्यू है उसकी एक्यूरेसी डिफाइन कर सकते हैं हम, कौन सी स्टेज पे। तो उसके लिए हम एक और एग्जांपल लेते हैं, मैं आपको समझाता हूं किस तरीके से हमें उसको मैनेज करना है। जैसे ये जो एग्जांपल अभी अभी हमने लिया, इसके अंदर जो एरर आया आपका लेंथ के मेजरमेंट के लिए वो 0.2 मीटर आया। तो मैं यहाँ पे देखिए बताता हूँ आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है हमें। एक और स्टेप लेते हैं। इस स्टेप में हम समझेंगे किस चीज़ के बारे में समझेंगे। इस स्टेप में हम एक ऐसी चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमें क्वालिटी और एक्यूरेसी के बारे में बताएगी। <coughs> सॉरी सॉरी क्वालिटी और <coughs> एक मिनट सॉरी, हाँ जी, <coughs> अभी हम देखेंगे कि कौन सा एक्सपेरिमेंट अगर हम करते हैं तो उस एक्सपेरिमेंट की जो क्वालिटी है उसको कैसे मेजर करना है हमें। उस एक्सपेरिमेंट की क्वालिटी को मेजर करने के लिए हम एक नया तरीका अपनाते हैं। जैसे अभी-अभी हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें हमने एक ऑब्जेक्ट की लेंथ मेजर की थी और उस ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर करते टाइम हमें क्या मिला था, हमें 0.2 मीटर, क्या मिला हमें 0.2 मीटर की लेंथ, मीटर की लेंथ का एक एरर मिला हमें 0.2 पॉइंट टू मीटर की लेंथ का एरर मिला आपको। किस रेंज के लिए मिला ये आपको? फाइव मीटर की ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट को, उस ऑब्जेक्ट की लेंथ को मेजर करते टाइम आपको ये एरर मिला। अब इसी तरीके से हम मान लेते हैं कि हमने एक और मेजर किया एक लेंथ को जिसमें हमें पॉइंट फोर मीटर का एक एरर मिलता है। फिर हमने और किया तो उसमें हमें हंड्रेड मीटर का एरर मिलता है। लेकिन इन तीनों, ये तीनों के तीनों जो एरर हैं ये एब्सोल्यूट एरर हैं और इनसे हमें ये पता नहीं चल रहा है कि इन तीनों में से सबसे कम एरर कौन सा है, सबसे कम एरर कौन सा है और सबसे बढ़िया एक्सपेरिमेंटल कौन सा हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था या ये हुआ था, या फिर किस एक्सपेरिमेंटल की रीडिंग एक्यूरेट हमें मिलने वाली है, ये हमें पता नहीं चल रहा है इससे। तो इसको समझने के लिए हम एक नए एरर के बारे में जानकारी लेंगे जिसे हम बोलते हैं रिलेटिव एरर। हम इनको किस के, किस चीज के रिस्पेक्ट में हम इनको मेजर कर रहे हैं वो चीज हमें देखनी है और उसके अकॉर्डिंग ही हम इनका एरर कैलकुलेशन करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जैसे हमने पॉइंट टू मीटर मेजर किया था किसके लिए, five metre length of object के लिए, लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट इसके लिए किया था। अब ये वाला जो है फोर पॉइंट फोर मीटर, इस पॉइंट फोर मीटर के लिए मैं मान लेता हूं कि मैंने ट्वेंटी मीटर का कोई ऑब्जेक्ट, लेंथ का कोई ऑब्जेक्ट मेजर किया, तब ये मेरे पास में एरर आया। और ये वाला जो है ये सौ मीटर डिस-, अ, मिस-, मीटर की जो लेंथ है ये मैं मान लेता हूं कि दिल्ली से मुंबई गए हम लोग, दिल्ली से मुंबई गए और हम, हमारे जो टोटल जो लेंथ है वो आई one four seven zero kilometre, one four seven zero kilometre from Delhi to, from Delhi to Mumbai, Mumbai इस तरीके से आई। ठीक है, अब हमें कैलकुलेट करना है इन सबको कि सबसे ज्यादा एरर कौन सी लेंथ के अंदर आया मेजरमेंट के, उसी को हम बोलेंगे रिलेटिव एरर। क्या बोलेंगे उसको? Relative error. तो उसको मेजर करने के लिए हमने क्या किया, देखिए फाइव मीटर को मेजर किया तो आपके पास में इतना एरर आया। ठीक, तो हमने इसको दिखाया इस तरीके से, पॉइंट टू मीटर एरर आता है फाइव मीटर को कैलकुलेट करने के लिए। दोनों को हमने कैलकुलेट किया तो आपके पास वैल्यू आई पॉइंट जीरो फोर मीटर, इतना एरर। ठीक, ये रिलेटिव एरर हो गया, इस लेंथ के रिस्पेक्ट में ये रिलेशन हो गया एरर का इसके साथ। ठीक है, पर यूनिट लेंथ के लिए इतना एरर आ रहा है आपका। ठीक है, इसी तरीके से हमने दूसरे के लिए निकाला तो point four metre upon twenty metre is equals to, इसको भी हमने सोल्व कर लिया। तो इसको अगर हम सोल्व करेंगे तो आपके पास में आ जाएगा पॉइंट जीरो टू मीटर, ठीक है, कितना आ जाएगा? पॉइंट ज़ीरो टू मीटर। अब जो नेक्स्ट जो कैलकुलेशन आ रही है आपकी, उस नेक्स्ट कैलकुलेशन को अगर हम सोल्व करते हैं तो उसको हम लिखेंगे, देखिए यहाँ पे हंड्रेड अपॉन वन फोर सेवन zero, लेकिन ये किलोमीटर में है तो दोनों को सेम सेम कन्वर्ट कर देंगे, थ्री टाइम्स और ज़ीरो लगा दिया, इनको कट कर दिया और इसको हमने लिखा तो आपके पास में वैल्यू आएगी पॉइंट ज़ीरो पॉइंट कितने times, one two three, three times लगाएँगे हम लोग। अब की बार क्या लगाएँगे, थ्री टाइम्स ज़ीरो लगाएँगे तो आपके पास में आ जाएगा इसका ज़ीरो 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 सेवन मीटर। ये चीज़ आ गई। ये सारे के सारे जो आए हैं ये रिलेटिव एरर आए, रिलेटिव एरर्स आए, ठीक है। इन रिलेटिव एरर से हमें पता चल रहा है कि ये वाला जो मेजरमेंट है इसमें सबसे कम एरर आ रहा है पर यूनिट लेंथ में, और उसके बाद इसमें आ रहा है और उसके बाद इसमें आ रहा है, इस तरीके से नजर आ रहा है ना हमें। तो इस तरीके से हम पता कर सकते हैं कि एक्यूरेट जो परफेक्टली जो एक्सपेरिमेंट हुआ है अपना वो ये है, ये बेटर एक्सपेरिमेंट है क्योंकि इसमें एरर बहुत कम आ रहा है। फिर भी अगर हमें समझ में नहीं आता है तो हम इस चीज़ को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, इस चीज़ को हम परसेंटेज एरर से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम इसको अगर परसेंटेज एरर में लेके जाएं, परसेंटेज एरर, परसेंटेज एरर के लिए जो ये आपने वैल्यूज निकाली हैं, ये वैल्यूज, ठीक है, ये वैल्यूज क्या थी, ये वैल्यूज, ये वैल्यू क्या है आपकी, डेल्टा ए मीन है, अपॉन ये वैल्यू क्या है आपकी, A mean, delta A mean upon A mean, ये भी वही है, ये भी वही है, ये तीनों के तीनों इसी फॉर्मेट में है। तो रिलेटिव एरर का जो फॉर्मूला बना हमारे पास, रिलेटिव एरर का फॉर्मूला क्या बना है आपके पास में, delta A mean upon A mean, A mean, ये आपके पास में रिलेटिव एरर का फॉर्मूला बना। अब अगर परसेंटेज एरर का फॉर्मूला निकालें हम लोग तो परसेंटेज एरर को बोलते हैं relative error into hundred percent, ऐसे लगा देंगे। तो ये जो रिलेटिव एरर हैं, ये सब रिलेटिव एरर हैं, इनको 100 से मल्टीप्लाई कर दें तो परसेंटेज एरर निकल जाएगा। तो इसका परसेंटेज एरर निकालें तो 0.04 into hundred is equals to four percent आ गया। इसको करेंगे तो आ जाएगा 0.02 into hundred is equals to two percent आ गया। और इसको करेंगे तो आ जाएगा 0.0007 into hundred is equals to कितना आ गया, देखिए ये कैंसिल आउट हो गया, 0.07% आ गया।
अब सबसे कम परसेंटेज कौन से में आ रही है, ध्यान से देखिएगा आप, सबसे कम परसेंटेज जो है वो इसके अंदर आ रही है आपकी, आ रही है कि नहीं आ रही? तो जो थर्ड वाला जो एक्सपेरिमेंट है हमारा, थर्ड का जो एक्सपेरिमेंट है वो काफी एक्यूरेट है, क्योंकि उसके अंदर दिल्ली से मुंबई के बीच की जो डिस्टेंस है, कितनी distance, 1470 kilometre, that means 1470 kilometre, उसके अंदर 100 किलोमीटर का ही एरर आ रहा है, जो कि बहुत ही कम एरर है इतनी डिस्टेंस के लिए। That means total जो मीटर में अगर हम इसको कन्वर्ट करें तो इतनी आ रही है आपकी, ठीक है। कितना आ गया, ones tens hundred thousand ten thousand, fourteen lakhs seventy thousand हो गया, ये fourteen lakh seventy thousand metre हो गया। और fourteen lakh seventy, seventy thousand metre में हंड्रेड मीटर का ये एरर आ रहा है, जो कि बहुत ही कम है। तो हम इस वैल्यू को एक्यूरेट वैल्यू और इस एक्सपेरिमेंट को बेटर एक्सपेरिमेंट का नाम दे सकते हैं। फिर अगर कंपेयर करें तो सेकंड वाला भी, फिर अगर सीक्वेंस में लें तो फर्स्ट पे ये आएगा, सेकंड पे ये आएगा और थर्ड पे ये आएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा परसेंटेज इसी के अंदर आ रही है हमारी। ये एक तरीका हो गया आपका। अब देखिए <clears throat> रिलेटिव एरर का फॉर्मूला तो मैंने आपको बता दिया। अब अगर हम कोई अनदर एग्जाम्पल लें इसी चीज को समझने के लिए, तो देखते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम इस चीज को समझने के लिए, जिसको प्रॉपर तरीके से मैं आपको करके बताता हूं। बाकी आपकी बुक्स में भी काफी सारे एग्जाम्पल्स इससे रिलेटेड मिल जाएंगे आपको, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में एक पेंडुलम है, क्या है, एक पेंडुलम है, और उस पेंडुलम के टाइम पीरियड की कुछ ऑब्जर्वेशंस हमने की और वो हमें इस तरीके से मिली। मैं बताता हूं आपको, क-, अ, जैसे calculate the true value of a pendulum, of a pendulum for given readings, given readings के लिए निकालना है आपको, ठीक है। और जो गिवन रीडिंग्स हैं हमारे पास में, वो गिवन रीडिंग्स हैं, जैसे सबसे पहले मैं आपको बताऊं, पहली जो टाइम पीरियड की रीडिंग है, रीडिंग है वो है मान लीजिए 2.63 सेकेंड। दूसरी जो रीडिंग है वो है मान लीजिए 2.56 सेकेंड। तीसरी रीडिंग है मान लीजिए 2.42 सेकेंड, और फोर्थ रीडिंग है 2.7 सेवन टू मान लीजिए या थ्री मान लीजिए, जो भी है, हम देखता हूँ मैं कितनी रीडिंग लिख लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे। सेवन वन मान लेते हैं, सेवन वन सेकेंड और 2.80 सेकेंड। इस तरीके से हमारे पास में ये अलग अलग रीडिंग्स आई हैं time period of the pendulum, उसके ओसिलेशन की ये टाइम पीरियड की रीडिंग्स हैं। अब हमें निकालना है तो हमने क्या किया, इन सबको एक फॉर्मेट में डाला जो हम यूज करते आ रहे हैं। जैसे मान लीजिए T one is equals to two point six three second है, फिर T two is equals to two point five six second है, फिर T three is equals to two point four two second है, फिर T four is equals to two point seven one second है, T five is equals to two point eight zero second है। इस तरीके से हमने इनको अज्यूम कर लिया, लेट ऐसे अज्यूम कर लिया अलग अलग टाइम पीरियड के लिए, ठीक है। अब <clears throat> इसके बाद में अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, क्योंकि हमें ट्रू वैल्यू तो हमें पता ही नहीं है इसकी। अगर ट्रू वैल्यू पता नहीं है तो हम लोग क्या करते हैं, मीन निकालते हैं। तो अब हमने क्या किया, अब हमने लिखा डेल्टा, सॉरी डेल्टा नहीं, टी मीन, टाइम पीरियड का मीन निकाला तो क्या लिखेंगे, T one plus T two plus T three plus T four plus T five, other और भी हों तो आगे आगे ऐड हो जाएँगे अपॉन फाइव। समेशन का फॉर्मेट है ये हमारा। T mean is equals to आ गया यहाँ से 2.63 plus 2.56 plus 2.42 plus 2.71 plus 2.80, और ये सेकंड में है सब, upon five. Then T mean is equals to, अब इन सबको ऐड करके मीन निकालेंगे। तो इन सबको अगर हम ऐड करते हैं तो हमारे पास में वैल्यू आती है thirteen point one two, thirteen point one two upon five is equals to, इसमें अगर हम फाइव से इसको डिवाइड करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आती है two point six four three, नहीं नहीं थ्री नहीं आएगी, एक minute, two point six four, two point six two, six two आएगी, सिक्स टू फोर सेकेंड इतनी आती है, ठीक है। लेकिन हमारे पास में ये देखिए डेसिमल के बाद में थ्री पॉइंट्स आ रहे हैं, जबकि हमारा जो रीडिंग है उसके अंदर टू टू ही आ रहे हैं, ये टू टू ही पॉइंट डेसिमल के बाद में टू ही डिजिट आ रही हैं। तो इस फॉर्मेट को भी हम राउंडिंग ऑफ करेंगे और राउंडिंग ऑफ करने के बाद में टू पॉइंट्स तक लेके आएँगे। तो इसको राउंडिंग ऑफ किया तो ये फोर है। ये राउंडिंग ऑफ क्या होता है ये मैं अभी नेक्स्ट जो क्लासेज होंगी हमारी उसमें मैं आपको बताऊंगा। तो टी मीन आपका क्या निकल गया, टी मीन निकल गया आपका 2.62 सेकेंड। मतलब आपका जो पेंडुलम है उसका जो टाइम पीरियड है वो कितना हो सकता है, 2.62 हो सकता है, ठीक है। इसको हम ट्रू वैल्यू मान लेंगे, this is We can assume it as a true value, as a true value. ये ट्रू वैल्यू की तरह इसको यूज ले लेंगे, ठीक है। अब देखो इसके बाद जो स्टेप आती है उसमें हम क्या करते हैं, अगर ये ट्रू वैल्यू है तो हमारे मेजरमेंट ये हैं, ये सब हमारे मेजरिंग, मेजरिंग जो वैल्यूज हैं वो ये हैं। तो इन दोनों के बीच में ट्रू वैल्यू के साथ में इन के बीच में क्या डिफरेंस है वो किसको बताएगा, एरर को। कौन से एरर को, एब्सोल्यूट एरर को बताएगा। तो वो एरर फाइंड करेंगे। अब हम एरर फाइंड करने का जो फॉर्मूला होता है एब्सोल्यूट एरर फाइंड करने का, वो क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको इरेज करना पड़ेगा हमें, मैं इरेज कर देता हूँ इसको। ये देखिए एब्सोल्यूट एरर, एब्सोल्यूट एरर को फाइंड करने के लिए absolute error of time period, time period, ठीक है, इसको फाइंड करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला होता है एब्सोल्यूट एरर के लिए, जैसे डेल्टा टी वन ऐसे लिखा हमने, तो डेल्टा टी वन लिखा तो हम लोग क्या लिखेंगे, T one minus T mean, T one minus T mean, इस तरीके से। Delta T two, T two minus T mean, इस तरीके से हम लोगों का एब्सोल्यूट एरर फाइंड करने का ये मेथड हो गया है। तो हमने वैल्यू डाली यहाँ पे इसी तरीके से, इसी फॉर्मेट में वैल्यू डालते चले जाएँगे। ऐसे लिख देता हूँ मैं ये ऐसे, ठीक है। तो इसी फॉर्मेट में डाली हमने, तो सबसे पहले इसको सोल्व करेंगे तो delta T one is equals to two point, sorry, two point six three minus two point six two is equals to point zero one second में आ गई, सब सेकंड में है तो सेकंड में ही आएगा। Delta T two is equals to two point five six minus two point six two is equals to minus zero point zero six second. फिर delta T three is equals to two point four two, two point four two है ना, हाँ, two point four two minus two point six two is equals to, इसको सोल्व करेंगे तो आ जाएगा माइनस का ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो सेकेंड। फिर delta T three is equals to two point seven one और minus two point six two is equals to, इसको से, इसमें से लेस किया तो आ गया माइनस का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन सेकेंड। और डेल्टा टी, ये थ्री नहीं ये फोर है, T five is equals to two point eight zero minus two point six two is equals to, ये प्लस का रहेगा, सॉरी ये प्लस का, ये भी प्लस का रहेगा, ज़ीरो पॉइंट वन एट सेकेंड। ये आपके पास में वैल्यूज आ गई हैं, ये आपका एब्सोल्यूट एरर आ गया, एब्सोल्यूट एरर।
एरर, ठीक है। ये जो एब्सोल्यूट एरर आए हैं, इन एब्सोल्यूट एरर का भी हमें एक कॉमन निकालना है जिसको हम उसके मीन से रिप्रेजेंट करेंगे। मतलब इतने सारे एरर तो हम रिपोर्ट में डाल नहीं सकते, तो एक एरर भी जैसे हमने ये, ये निकाला था ट्रू वैल्यू के लिए, वैसे ही एक ट्रू वैल्यू निकालेंगे एरर की भी कि इसके अंदर एरर जो है वो कितना हो सकता है, ठीक है। तो उस एवरेज वैल्यू के लिए हमने इन सबको भी क्या कर दिया, इन सब का भी मीन निकाल लिया है। देखिए इन सब का मीन निकाला तो हमने लिखा डेल्टा टी मीन, समेशन के लिए सबको ऐड कर देंगे, delta T one mod, mod में लिखेंगे, मैंने बताया था आपको, delta T two mod plus delta T three mod plus delta T four mod plus delta T five mod upon five, ठीक है, इस तरीके से। Then delta T mean is equals to, यहाँ से वैल्यू डालेंगे कितनी आएगी, 0.01 और प्लस 0 पॉइंट माइनस में है ये, माइनस 0.06 और फिर प्लस और माइनस 0.20 और फिर प्लस 0.09 और फिर प्लस 0.18, इस तरीके से upon five. Then delta T mean, अब इन सबको ऐड कर लेंगे हम लोग, इन सबको ऐड कर लेंगे और सिंबल नेगेटिव पॉजिटिव सिंबल का यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहेगा क्योंकि हमने सारी वैल्यूज मोड में ली हैं। तो जैसे ही इनको हमने ऐड किया तो हमारे पास में वैल्यू आई 0.54 upon five is equals to, इसको सोल्व किया तो हमारे पास में वैल्यू आई 0.108 सेकेंड, इतनी आई। अब देखिए वही दिक्कत आ गई हमारे पास, ये 3 डिजिट में आ रही है डेसिमल नंबर के बाद, तो इसको 2 डिजिट में ही लेना है क्योंकि हमारी सारी वैल्यू 2 डिजिट में ही चल रही हैं। तो देखिए इसको हमने राउंडिंग ऑफ किया तो ये 5 से अबव है 8, तो ये एक ऐड कर देगा इस केस में, तो हमारी जो मीन वैल्यू आएगी delta T mean is equals to 0.11 second, इतना हो जाएगा, ठीक है। ये आपकी एरर आ गई है और इस एरर को अगर हम रिपोर्ट वैल्यू में रिप्रेजेंट करें, रिपोर्ट कैसे करेंगे इसके लिए, तो हमने लिखा t is equals to, आपकी मीन वैल्यू कितनी आई थी 2.6, 2.62 प्लस माइनस, ये जो वैल्यू है ये 0.11 ज्यादा भी हो सकती है इससे और 0.11 कम भी हो सकती है, मतलब एक रेंज बन गई है हमारे पास, उस रेंज में इसका टाइम पीरियड एग्जिस्ट करेगा 0.11 सेकेंड। इस तरीके से हम इसको दिखा सकते हैं। अगर इसमें, इसमें लेस करके एक नया फॉर्मेट बनाएं तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, इसमें से इसको लेस किया तो हमारे पास में बन गया टू 2.51 और less than equal to T और less than equal to 2.73 second, इसके बीच में वेरी करेगा ये, ठीक है। लेकिन अगर हम देखें यहाँ पे, ध्यान से देखिए आप, डेसिमल नंबर के जस्ट बाद ही यहाँ पे वन डिजिट आ गई, डेसिमल नंबर के जस्ट बाद ही। तो ये जो वेरिएशन है, ये जो फ्लक्चुएशन है, ये काफी बड़ा हो गया है और ये फ्लक्चुएशन काफी बड़ा होने की वजह से हम इसको प्रिसाइज कर सकते हैं, इस वैल्यू को प्रिसाइज कर सकते हैं। तो इसको अगर प्रिसाइज करेंगे हम सिंगल डेसिमल नंबर के साथ में, तो हम इसी वैल्यू को लिख सकते हैं t is equals to two point six और प्लस माइनस पॉइंट वन, ऐसे डिफाइन कर देंगे इसको। अब इसका फ्लक्चुएशन जो है वो प्रिसाइज हो गया है और अब ये ज़्यादा एक्यूरेट वैल्यू में नज़र आ रही है। तो ये है हमारा एग्जाम्पल हो गया। अब <clears throat> इसी वैल्यू से हम लोग ये जो निकाला है, इसी वैल्यू से हम लोग इसके परसेंटेज एरर और रिलेटिव एरर को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है, इसको इरेज कर देता हूँ यहाँ से कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे <clears throat> किसकी बात करेंगे, रिलेटिव एरर की। रिलेटिव एरर, रिलेटिव एरर, ठीक है। रिलेटिव एरर का जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था वो क्या था, वो फॉर्मूला जो था वो था T mean upon delta T mean, याद कीजिएगा जरा, ठीक है। टी, अरे सॉरी उल्टा लिख दिया है, सॉरी सॉरी उल्टा लिख दिया है, ऐसे लिखना है आपको, delta T mean upon T mean. ये किसको डिफाइन करता है, रिलेटिव एरर को। लास्ट एग्जांपल पे भी मैंने बताया था आपको, ठीक है। डेल्टा टी मीन कितना आया आपका, पॉइंट वन आया है, ये देखिए पॉइंट वन, ठीक है। वैसे तो पॉइंट वन वन आया था, लेकिन हमने उसको फ्लक्चुएशन ज़्यादा होने की वजह से डेसिमल के बाद में सिंगल डिजिट तक ही रखा है। तो हमने क्या किया, इसको point one upon T mean, T mean कितना आया आपका 2.6 इसके अकॉर्डिंग, तो हमने लिख दिया upon 2.6 is equals to. इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट 3.8, अ, 3.8 और फोर सिक्स, थ्री पॉइंट एक फोर सिक्स परसेंट, ठीक है। अब देखिए ये परसेंट में आई है तो इसको भी हमें राउंडिंग ऑफ करना पड़ेगा, लेकिन राउंडिंग ऑफ हम कहाँ से कौन से कौन से डिजिट को करें, इसमें एक समस्या आ जाती है। तो हमने इसको देखिए 846 आ रहा है, तो इस पूरी चीज़ को हमने मतलब एक डिजिट में कन्वर्ट करके और इसमें ऐड कर दिया, तो अप्रोक्सीमेटली 4% हो जाएगा ये, ठीक है, कितना हो जाएगा? फोर परसेंट। अगर इसको परसेंटेज में निकालेंगे three point eight four six into hundred is equals to three point eight और फिर ये यहाँ पे फाइव परसेंट हो जाएगा ऐसे, और इसको हमने अप्रोक्सीमेटली लिख दिया फोर परसेंट ऐसे। ये अपना तरीका होता है। तो आज की जो क्लास थी उस क्लास में आप लोगों ने पढ़ा है कि एब्सोल्यूट एरर और मीन एरर और रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर क्या होते हैं और उनके बीच में क्या रिलेशन होता है। मैंने कुछ एग्जाम्पल्स भी आपको सोल्व करके बताए हैं, आपकी बुक में भी काफ़ी एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे आपको और प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। बहुत गर्मी है, ठीक है, तो उसके रिस्पेक्ट में आप इनको सोल्व कर सकते हैं। और सोल्व करेंगे तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। देखिए, जब तक आप अपना खुद के हाथ से और सॉल्यूशन नहीं निकालेंगे किसी चीज़ का, तब तक वो चीज़ आपको क्लियर नहीं होगी। इसलिए आप लोग एक बात याद रखिएगा, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। प्रैक्टिस जो है वही आपको परफेक्ट बना सकती है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम अगले टॉपिक की बात करेंगे जिसमें मैं आपको कॉम्बिनेशन ऑफ एरर्स के बारे में बताऊंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए और अपने घर पे रहिए। Thank you, have a nice day, thank you everybody.